इस टोपिक का पहला पॉइंट हम लोग डिसकस करते हैं पहला पॉइंट है इंग्लीज इजन इंटरनेशनल लिंक लेंग्वेज मतलब इंग्लीज क्यों जानना चाहिए क्यों पढ़ना चाहिए क्यों उसको सीखना चाहिए तो इंग्लीज इंटरनेशनल लिंक लेंग्वेज है लिंक का मतलब बता है कि सपोच पकड़िये हम इंडिया के लोग है और एक दूसरे कांट्री के लोग सपोच रसिया इंडिया और रस्या यह दो मुल्क दो कांट्री के अगर दो लोग कहीं मुलाकात हो उनसे मीटिंग हो तो अलग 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 लेंग्वेश वाले होते हैं तो हम लोग को बीश में एक दूसरा लेंग्वेशन के लिए एक लेंग्वेश चाहिए शपर चाइनिज और इंडिया अगर कहीं मुलाकात करे तो देखो चाइनिज लेंग्वेश इंडियान को आती नहीं और इंडियान लेंग्वेश चाइनिज को आती नहीं तो बीच में एक लिंक लेंग्वेश आए उस स्टेज में मतलब उस सिचुएशन में इंग्लिश लें लेंगडिस हैं और अधिक जिसका उघ्स का लेंगवेश। तुषूजयवेस कराता है वह CSS साध्य जйनाऊ है। दोल कांट्री के मिज़का जो कम्मिनिकेशन होता है वो ज्यादा तर इंग्लिस में होता है इसलिए इंटरनेशनली अगर किसी के साथ कम्मिनिकेशन करना हो तो इंग्लिस is the only used language, mostly used language in the world as a communication between two countries or the people from different countries तो ये एक अच्छी important बात है और ये भी सो सकते हैं कि अभी हम लोग अमेरिका वाले से इंडिया वाले कब मुलाकाट करेंगे तो कब इंग्लिस बोलना है ये बाद आज के जमाने में वोर्ल्ड अभी इतना छोटा होने लगा है वोर्ल्ड is become so small it is becoming like a village अभी वोर्ल में इतना टेक्नलोजी गमेंटिकेशन इतना अच्छा हो रहा है कि वोर्ल एक ग्लोबेल भीलेंज जैसा हो गया तो कोई भी असानी से अमेरिका तक जा सकता है, कोई भी असानी से विजेश फोरेन जा सकता है, वहां से इधर आ सकता है, तो आने जाने का जो सिल्षिला इतना इजी है और हो भी सकता है, जल्दी जल्दी हो जाता है, तो स्टुडेंस लोग जब आप लोग बड़े होंगे, तो आना जाना जरूर हो गाई होगा। आप नहीं जाएंगे तो भी कोई ने कोई आएगा। जो आने जाने का सिलगता रहेगा। जब आएंगे और या तो जाएंगे, तो बीस में कम्यूनिकैशन तो wondered और ये कम्यूनिकेशन के लिए अपना जो मादाटांगे उसके इलावा हम लोगों अंग्रेजी जानना इंग्लिज जानना बहुत ज़र्वे नहीं तो हम लोग उन लोगों से कभी कम्यूनिकेट नहीं कर पाएंगे यह सबसे बड़ा बात है अगर हम कोई विदेश फॉरेंग के महमान से कभी बात भी नहीं कर सकेते हैं यह तो बहुत बड़ी दुखी बात होगी तो जब कम्यूनिकेशन कोीजी करना है फॉरेंग कांटि जानना जात जरूल जरूरी नहीं तो हम लोग कभी foreign country, people of foreign country के साथ कभी भी communication नहीं कर पाएंगे और जब communication नहीं कर पाएंगे तो actual development कभी भी नहीं होता है इस दुनिया में जितना भी development हुआ है, communication के ठोस ही हुआ है So without communication, कभी भी complete development, कभी evolution complete हो ही नहीं सकता इसलिए दुनिया के different countries उनके बीच में जो communication होता है उसी हिसाब से ही human civilization का evolution, means development होता है So इसका main factor is communication होता है So ये international communication के लिए भी English language जानना बहुत जरूरी है Point No.2 है National Link Language English is not only an international link language It's also a national link language अभी हमार इंडिया के बहर का अज़र बाद हम लोगे Point No.1 में डिसकस कर लिए अभी इंडिया के अंदर, हमारे देश के अंदर में भी बहुत ऐसे states हैं जहां पर हिंदी जो हमारे रास्ट्र भासा है हिंदी वो उस states में जला यूज नहीं होता है देखिए हमारे नौर्थ इंडिया में ज्यादातर हिंदी यूज होता है लेकिन आप जब साउथ इंडिया में जाते हो साउथ इंडिया में देखो तमिल नाडू, अंध्रप्रदेश, तेलेंगाना, केरेला, करनाटा ये ज्यादातर जो states हैं उनमें इंडिया में ज्यादातर हिंदी यूज होता है लेकिन साउथ इंडिया में और कहीं कहीं नौर्थ इंडिया में भी हिंदी को ज्यादा इंपोर्देश दिया नहीं जाता है इंग्लिश को हिं ज्यादा इंपोर्देश दिया जाता है तो आप कभी अगर जाते हो गूमने के लिए आप चैन्नाइ में जा रहा है तो चैन्नाइ में जाने के वाफ आप वहाँ दो-चाल दिन ठेहरें तो वहां जो कम्यून करना पड़ता है वहां के लोगों के साथ वह कम्यूनिकेशन आपका लेंक्वेस्ट तामिल नाग में नहीं चलेगा आप हिंदी बोलोगे तो वो लोग जबाब नहीं देगे वो लोग हिंदी बोलते ही नहीं तो आप तामिल भी जानते नहीं और वो लोग भी हमारे लेंग्वेस्ट जानते नहीं हमारे मादाटांगों ने भी पता नहीं तो कम्यूनिकेशन किस से करना है तो इंग्लिज से करना पड़ेगा तो वहां पे साउथ इंडिया में ज्यादा तर दो डिफरेंट लेंग्वेजेस बोलने वाले जो लोग अगर मुलाकात हो तो वहां का लिंक लेंग्वेज ज्यादा तर इंग्लिश होता है जैसे नॉर्थ इंडिया में दो लोग के बीच का लिंक लेंग्वेज होता है ज्यादा तर हिंदी होता है डेली साइट में आप जाओ तो लिंक लेंग्वेज ज्यादा हिंदी होता है लेकिन चिन्नाई में आप जब जाओ तो ज्यादा लिंक लेंग्वेज इंग्लिश ही हो तो South India में और कहीं कहीं, North East में अगर आपको communicate करना पड़ेगा, अगर वो लोग इधर हे आए, आपके घर पर आए, आपके आज पास आए, आप से कहीं मुलाकात हो गई हो, तो भी आप उन लोगों के साथ English बोले, तो वो लोग comfortable feel करते हैं, और आपका भी communication easy हो जाता है तो इंडिया के बाहरी नहीं, इंडिया के अंदर भी कहीं कहीं इस स्टेट से जगा है, जहां पर हिंदी नहीं, बलकि अंग्रेजी को ज्यादा importance दिया जाता है, communication के लिए, इसमां एक history लिए, पहले जब हमारे देश आजाद हुआ था, 1947 में, तो जनतर हमारे जो न्यता थे, जनतर न्यतावने हिंदी को रास्ट्र भासा सिकृदी किये थे, तो इंडिया accepted हिंदी as a national language, लेकिन उस टाइग में जो साउथ इंडिया के स्टेर्ज थे साउथ इंडिया के स्टेर्ज ने प्रोटेस्ट किया था कि हिंदी को राष्ट्रवाशन ना बनाया जाए साउथ हिंगन कोई लेंगोईज यानि तामिल साथ सपोज तामिल को राष्ट्रो बचा बनाया जाए वो एक बड़ा गमा भी हुआ था कि हिंदी को नहीं तामिल को नेशनल लेंगोईज बनाया जाए तो लेकिन उस एक जो वो कंट्रूवर्शी था उसमें लेकिन हिंदी स्पिकिंग पोपुलेशन ज्यादा होने के बज़े से वो हिंदी एक्सेट किया गया था लेकिन उसके बाद भी साउथ हिंडियान स्टेट्स ने खुब प्रोटेस्ट करने लगे उसके बाद 1962 में गॉर्ब्मेंट ने एक रिजूलुशन ले लिया मतलब वो अभी कंस्ट्यूशनली एक्सेटेड है कि 1962 में इंग्लीज हैज बिन एक्सेटेड एक्सेटेड एस एससोशेट ओफिसियल लेंग्वेज ऑफ इंडियान नेशनल भारत कर जो ओफिसियल लेंग्वेज नमर वान हिंदी है तो उसके साथ सेकेंड ओफिसियल लेंग्वेज इंग्लीज को भी ले लिया था 1962 से क्योंकि वह साथ इंडियान स्टेट से इसके बारे में वह ज्यादा ही प्रोटेस्ट तो उसके बारे में साथ इंडियान स्टेट सांथ हो गये थे आप देखिए इंडिया में ज्यादा तर जो ओफिसियल डॉकुमेंस होते हैं या ओफिसियल ओडर्स होते हैं या नोटिफिकेशन होते हैं जो भी अपिसे निकलता है ज्यादा तर इंग्लीज में ही निकलते हैं यह तो सुप्रीम पोड का जो भी भाडिक निकलता है ओडर निकलता है हाइपोत का निकलता है वो हमेश एंग्लिज में होता है तो इस एक पता चलता है कि इंडिया हमारे देश के अंदर में भी ऐसी बहुत जगह है ऐसी बहुत फिस है जहां पर इंग्लिज का तो अगर हम लोग English अच्छी तरह से सीखे जाने तो हमारी knowledge बहुत ज्यादा बढ़ने वाली है हम अच्छी तरह से communication कर पाएंगे तो एक दूसरे को समझ पाएंगे तो इस वीदिया है। वितिन इन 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 वाल, विवाल वाल आणिश में एक बीएंगे अच्छी और पेन अच्छी तो हमार अच्छी तो याप लोग अभी शॉडटी थाएंगे सुड़ा ओंगे एंगे बीएंगे और सो शॉत हमार इंगे खाया, जैसा अच्छी को आख म में पढ़ रहे हो 10, 12 उसके बाद जब भी higher education में जा रहे हो higher education में सब्सक्राइब के बाद आप medical करो, engineering करो जितना उपर जाते हो तो उतना ही medium of instruction English बनता ही बनता जाएगा बड़े क्लासों में higher education में ज्यादा तर almost 100% आप कह सकते हो कि books का जो language होता है, curriculum का जो language होता है, medium जो होता है वो ज्यादा तर English ही होता है और media में higher education के जो books होते हैं, वो books English में ही available होते हैं बाकी languages में higher education का books available होते ही नहीं बड़े क्लासों को अच्छी तरह से pass करना है, उसके बाद आपको कुछ dream achieve करना है गोल achieve करना है, तो उसके लिए English language हितना फाइदा देता है इसे से पता चलता है कि उस level में ज्यादा तर books, उस level में medium of instruction, means of communication सारे English में होते हैं तो आप अगर English अच्छे से जाने नहीं, तो higher education करी नहीं पाते हो आप अगर English अच्छे से जानते हो, तो ही आप higher education में कुछ achieve कर सकते हो, पढ़ सकते हो तो नहीं जानने से आप higher education अच्छी तरह नहीं कर सकोगे English becomes the main trick, because communication, language, books, media, यह सारे सबसे important बात है अभी आप किताब पढ़ सकोगे, उसको समझ सकोगे So you must know English well, otherwise आप books understand करी नहीं सकते तो इसके लिए आपको अभी से, so English, English का language जो, English language को आण करना पड़ता है, लाण करना पड़ता है धिरे धिरे तो आप जब English अच्छे से जानने लगोगे, तो higher education आपको, एक successful higher education जरूर होगा So, अच्छे स्टुडियन साइन्स हो, या आर्स हो, या कमर्स हो, जो भी स्टुडियन या इबार्टमेंट से हो अच्छा स्टुडियन का जो लिंग्विस्टिक जो नौलेज होता है, लिंग्वेज का नौलेज वह भी अच्छा होता है इसलिए वह से कुछ सीख सकता है, कुछ केज कर सकता है, कुछ आन कर सकता है सब्जेक्ट, टॉपिक्स और जो डॉमेइन ऑफ नौलेज है, उसके साथ साथ आपको लेंग्विज भी जरूरी होता है कि आप अगर लेंग्विज अच्छी से जाने है, तो ही तो उस किताब से आप कुछ ले सकते हो तो इस बहुत जरूरी है कि आप इंग्विज में अच्छा हो, तभी आप हायर एग्विजिशन में कुछ अच्छा कर सकते हो नमबर फूर पॉइंट यह है कि इंग्विज इस लेंग्वेज ऑफ साइंस एंड टेक्नोलोजी आप दो जानते हैं सुबह से लेकर रात सोने के टाइम तक सारा दीन और से अभी सारा जिंदगी विदाओट साइंस एंड टेक्नोलोजी आज के जमाने में एक भी इंसान लाइफ इमाजिन नहीं कर सकता है तो साइंस एंड टेक्नोलोजी एक एक याम्मल लेते हैं सब्सक्तिं क्पूटर so computer without computer जो computer का जो software होता है जो different functions होते हैं वो mobile में भी मिल जाते हैं जदा तर अजकल computer, mobile, laptop ये सारे चीज अलग जदा तर एक जैसे हो गएगा so computer बिना और mobile के बिना laptop के बिना हमारी जीवन कल्पना भी नहीं कर सकते हैं so English ही main language and main means of communication है science and technology का तो इसे picture clear हता है कि without science and technology we cannot imagine life and without the knowledge of English language we cannot explore the science and technology fully last but not the least this point कि English language का जो importance है एक students के career में एक students ही नहीं एक इंसाम के career में वह है कि आप लोग जो पढ़ाय कर रहे हो पढ़ाय जो कर रहे हो उसका दो objectives होता है एक आप जो पढ़ रहे हो उसका एक objective यह है कि आपको कुछ knowledge हसिल करना है आपको आपको wise बनना है wisdom लेना है वह पहला objective होता है education का second objective यह है आज के जमाने में पढ़ाय करने का second objective होता है कि आपको अपने पैरों में खड़ा हो है आपको कुछ बनना है आपको कुछ पहचान भी बनाना है और अपने पैर में खड़ा होना है यनि कुछ आपको जॉब भी चाहिए कुछ करना है future में without job तो आपको कुछ करना है, वो भी एक education का आज के जामाने का एक जरूरी हिस्सा है, तो आपको पढ़ाए के बाद आपको नोकरी चाहिए, जॉब चाहिए, उस जॉब में इंगलीज का क्या importance होता है, आई एक कुछ इसके बारे में डिसकस करते हैं, आज कर जो exaams होते ही, आप state level के हो, आज local level के हो या national level के हो, ज्यादतर exaams में, जो रिटेन exaams होते ही, उस रिटेन exaams में, रिटेन exaams के जो syllabus होते ही, वो syllabus में w English भी एक उसके अंदर डिया होता है, कि सबस्पक्रिया आप 100 marks का exam दे रहा है या 200 marks का exam देता है almost 20% 30% marks English levels में दिया जाता है कर SAC exam हो या अगर बड़े-बड़े exam हो NDA से लेकर CDS से लेकर बड़े-बड़े exam civil service competitive exam से लेकर अगर छोटे exam तक English के questions रिड़न exam में होते हैं तो आपका अगर English अच्छा हो अगर आप English में अच्छे हो तो आपको वहां भी ये चीज बहुत काम आएगे नुकरी का exams पास करने में इसी तरह यह जो पास पॉइंट बोले हैं कि English international linked language है इसलिए हम लोगों को English में अच्छा होना जरूरी है English national linked language भी है इसलिए हमें इसको अच्छी तरह से लाण आण करना है नुमर थ्री language for higher education यह higher education में main media of instruction बन जाता है तो यह higher education के लिए English जानना बहुत ही जरूरी होता है नुमर फॉर language for science and technology के बिना हम कभी जीवान कलपना भी नहीं कर सकते हैं तो इसके लिए English language भी उतना ही जरूरी होता है नुमर 5 and the last but very important also कि जिन्दगी में कुछ बनना है कुछ नुपरी हासिल करना है जौब लेना है तो English आपको चाहिए ही चाहिए अगर आप exams pass करना चाहते हैं तो आज हम लोगोंने कुछ इसे पांस पॉइंटे लिए इसे भी बहुत ज़्यादा और उस पॉइंट भी होते हैं छोटे छोटे पर इस पांस पॉइंट को अगर आप deeply सोच देंए तो आप लोग पता ही चलेगा कि English कितना जरूरी है इसलिए एक बात मैं बोलता हूँ कि आप अपने language अपने मादाटांग हमारे रस्ट्रबासा हिंदी के साथ साथ ही English को भी आप importance दीजिए उसको एक्स्ट्रा क्यार किजिए आप बलाई जो भी stream में हो science show, humanity show या commerce show जो भी stream हो जो भी department में हो आप English को लेकिन एक्स्ट्रा क्यार किजिए क्यार दीजिएगा क्योंकि आपका side by side English अच्छा हो तो आपको आपके जिंदगी में आपके career में ये बहुत फाइदेमन साबिक होने वाला है कि आपके